Manoj Singh को Uttar Pradesh का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। जी हां, रविवार को शाम चार बजे उन्होंने कृषि उत्पादन आयुक्त ऑफिस में मुख्य सचिव का कार्यभार ग्रहण किया। आपको बता दें, Manoj Singh का कार्यकाल जुलाई 2025 तक रहेगा। उनके पास मुख्य सचिव के साथ साथ यूपी रेजिडेंट कमिश्नर का भी चार्ज रहेगा। इससे पहले उन्होंने रविवार सुबह अपनी पत्नी के साथ हनुमान सेतु मंदिर के दर्शन भी किए। मुख्य सचिव बनने के बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत में सबसे पहले पेपर लीक के मामले पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि यूपी में आगे से पेपर लीक नहीं होगा। इसी के साथ उन्होंने अन्य मुद्दों पर भी चर्चा करते हुए कहा कि यूपी की 25 करोड़ जनता की भलाई के लिए तेज गति से कार्य करना ही मेरी पहली प्राथमिकता है। और भी मुद्दों पर उन्होंने चर्चा किया। आगे कहा कि यूपी में हर फील्ड में कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है। मैं जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट से मिलता हूं, सबसे पहले वो यूपी के कानून व्यवस्था की तारीफ ही करते हैं। हालांकि एक बेहतर कानून व्यवस्था एक अच्छे कोऑर्डिनेशन का ही नतीजा है। आगे उन्होंने कहा कि 2019 का कुंभ अपनी भव्यता और दिव्यता के लिए पूरे विश्व में विख्यात है। 2019 के इस कुंभ में लगभग 25 करोड़ लोगों ने हिस्सा लिया था, लेकिन 2025 का जो कुंभ होगा वो इससे भी अधिक भव्य और दिव्य होगा। और हमारा ये प्रयास रहेगा कि 2025 में होने वाले कुंभ में आने वाले सभी श्रद्धालुओं को बेहतर से बेहतर सुविधा प्रदान की जाए। आपको बता दें, Manoj Singh उनसठ साल के हैं और उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के अफसर भी रह चुके हैं और yogi adityanath के सबसे बेहतरीन और विश्वसनीय आईएएस अफसरों में से एक हैं। उनके पास फिलहाल पंचायती राज, उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण जैसे विभागों की जिम्मेदारी है और एक साल की अवधि में 10 लाख करोड़ से ज्यादा निवेश प्रस्ताव को धरातल पर लाने में Manoj Singh की अहम भूमिका रही है। इसके अलावा 34 साल के सेवाकाल में वह पीलीभीत, नोएडा और मुरादाबाद जैसे जिलों के डीएम भी रह चुके हैं और ऐसा माना जा रहा है कि इनका यह अनुभव सरकार के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है।